सीकर सीट से गडबंधन प्रत्याशी अमराराम ने बीजेपी प्रत्याशी सुमेधानंद को शिकस्त दी है जीत पर अमराराम ने क्या कुछ कहा आईए आपको सुनाते हैं जन्यवाद आपको और मैं देख रहा हूं कि आज डाका बहुन में डोल लगाड़े बज़रे हैं तेजल वाला डांग चल रहा है बिलकल चलना चाहिए जीत का जस्नो उना थी है जीत उस कुसासन के खिलाप हुई है जो दस साल में जो वाइदे के एक वे वाइदा करने की बजाए जन्ता के खिलाप काम किसान हो मजदूर हो नोजवान व्यापारी आम जनता के खिलाप किया है और बड़ी-बड़ी कंपनियों को माला माल किया है तो सबसे पहले तो मैं तमाम इंडिया गड़ बंदन के नेता कारे करता हो तमाम आम मताताओं को धन्यवाद दूँगा क्यों चुनाओ जन्ता ने अमराराम के माद्यम से लड़ा है तन से मन से और दन से इसलिए जी तूश शंगर सिल जन्ता की है जो आम जन्ता के हक और रजिकारों के लिए लड़ती है इसलिए मुआ पुना उनको धन्यवाद देता हूं और उमीद करता हूं कि जिस आसा के साथ तो उन्होंने जो समर्थन दिया है उन आसाओं पे खरा उतरने का काम अमरा राम सड़क से संसत्त करेगा जिस तरह से विदान सभा में 20 साल किया है उससे बहतरीन तरीचे से संसत्त में भी करेगा राजस्तान की दूसरी लोगस्वा सीटों पर कवरेश के लिए जाते तो सीकर का जिकर आता तो अमरा राम तो वहां से जीच जाते थे पहले कया सो गया का भावनात में लोगों का जुड़ा फूप था आप लोगों से मैंने पूरे बोड़ चाहे दोदोर दातरामगर से लेक करने का मौका मिलेगा और इस कुछासम से चुटका रहा मैं समयता हूं अभी जो रुजहान है उसके तरह से रिजल्ट कुर्ण रूप से आए जिक पॉल कुद्मूरी तरह सा जुटला दिया है एजिक पॉल तो वही गोदी मीडिया और मनी एड़ाने का खेल था जिसमें से मार्केट के माध्यम से एक दर्जन लाक क्रोड रुपे का मुनापा जिसमें असी प्रतिय सदूनी दो विक्तियों के लिए उसी के लिए और भारतिय जनता पार्टी बावल लोगों का मोरल डाउन करने के लिए जनता का बोर्ट तो पिट वीबियों के अंदर था वो बजल की लड़ाई आपका अशिरवाद इसी तरह से जिस तरह से मत में मिला है संगर्स में मिलेगा तो देश का खजाना आम जनता के लिए खर्च होगा ने केवल बड़ी बड़ी कंपनी और बड़े बड़े नेताओं पे जो खर्च होता है इंडियन ऐरलाइन्स को बेच करके द इसलिए निशिद रूप से जिस आसा के साथ दी है आम जनता ने जो जीद दी है निशिद रूप से खरा उतर देगा काम करें